त्योहारों में हिंदुस्तान के शहरों को दहलाने का आईएसआई और डी कंपनी का आतंकी प्लान बेनकाब। हिंदुस्तान से ओमान और पाकिस्तान में आतंकी ट्रेनिंग की साजिश का पर्दाफाश। मल्टी स्टेट टेरर मॉड्यूल पर सुरक्षा एजेंसियों का शिकंजा। दिल्ली, यूपी, महाराष्ट्र से 6 संदिग्धों की गिरफ्तारी के बाद हुए कई सनसनीखेज खुलासे। आईएसआई की ट्रेनिंग और हथियार गोला बारूद मुहैया कराने की चाल और आतंकी हमलों के लिए दाऊद के भाई अनीस इब्राहिम की ओर से फंडिंग का भी भंडाफोड़। ये कामयाबी delhi police की स्पेशल सेल की ओर से चलाए गए जबरदस्त ऑपरेशन के बाद मिली। पाकिस्तान प्रायोजित उस आतंकी मॉड्यूल का पर्दाफाश हुआ जिसमें 6 संदिग्धों को गिरफ्तार किया गया। इनमें से 2 पाकिस्तान के कराची में आईएसआई की ट्रेनिंग भी ले चुके हैं।
एक मल्टी स्टेट ऑपरेशन में हमने 6 लोगों को गिरफ्तार करा है। खास बात इसमें यह है कि इन 6 में 2 आदमी ऐसे भी हैं जो कि पाकिस्तान में जाकर अभी इसी साल ट्रेनिंग कर कर वापस आए हैं। केंद्रीय एजेंसी से हमें एक इनपुट मिला था कि भारत के कुछ प्रमुख शहरों में कुछ आतंकी घटनाएं करने की एक साजिश हो रही है जो कि बॉर्डर के उस पार से है।
उसामा और जीशान कमर, ये 2 पाकिस्तान प्रशिक्षित आतंकी हैं जो आईएसआई के इशारे पर काम कर रहे थे। उन्हें दिल्ली और उत्तर प्रदेश के अलग अलग ठिकानों पर आईईडी लगाने के लिए और उनकी रेकी करने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। अब इन दोनों को कैसे भारत से पाकिस्तान ले जाया गया, ये भी समझिए। पूछताछ में उसामा ने बताया कि 22 अप्रैल को लखनऊ से सलाम एयर फ्लाइट के जरिए उसे ओमान के मस्कट ले जाया गया। वहां उसकी मुलाकात कमर से हुई, जो ट्रेनिंग के लिए भारत से पहले ही पहुंच चुका था। मस्कट से उसामा और जीशान को पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट के पास जियोनी टाउन लाया गया। फिर एक पाकिस्तानी उन्हें कराची के उसी थट्टा फार्म हाउस पर ले गया जहां मुंबई हमले में शामिल आतंकी कसाब को ट्रेनिंग दी गई थी।
2 आदमी ऐसे हैं जो कि अभी अप्रैल में यहाँ से मस्कट गए थे। यहाँ से वो बाई एयर गए और वहाँ से मस्कट से इनको by ship and boat Pakistan ले जाया गया। वहाँ ग्वादर पोर्ट के पास एक फार्म हाउस में इनको रखा गया और जहाँ पर कि इनको एक्सप्लोजिव बनाने में और साथ में fire arms including AK-47 handle और फायर करने की ट्रेनिंग दी गई। ये ट्रेनिंग लगभग 15 दिन की थी।
और इस ट्रेनिंग के बाद ये लोग वहाँ से वापस मस्कट आए।
पुलिस के मुताबिक जीशान और ओसामा को पाकिस्तान सेना के दो अधिकारियों जब्बार और हमजा ने ट्रेनिंग दी। दोनों सेना की वर्दी में रहते थे। यहाँ 15 दिन की ट्रेनिंग के दौरान इन्हें बम, आईडी बनाना और रोजमर्रा के काम आने वाली चीजों से आगजनी करना सिखाया गया। उन्हें AK-47 समेत दूसरे हथियार चलाने की ट्रेनिंग भी दी गई। जांच एजेंसियों के मुताबिक इससे पहले ट्रेनिंग लेने वालों को पहले भारत से दुबई बुलाया जाता था और फिर पाकिस्तान के रास्ते जाने वाली किसी इंटरनेशनल फ्लाइट में बिठाया जाता। पाकिस्तान में ISI के अफसर उन्हें उतार लिया करते और फिर उन्हें ट्रेनिंग दी जाती। मगर अब रूट बदल गया है और इस बार जीशान और ओसामा को ओमान से अलग अलग बोट के जरिए समंदर के रास्ते पाकिस्तान पहुंचाया गया और फिर ट्रेनिंग दी गई। ऐसा इस वजह से किया गया ताकि पाकिस्तान दोबारा बेनकाब न हो पाए। मगर इस नए रूट का खुलासा होते ही उसके चेहरे से नकाब एक बार फिर उतर गया।